Welcome friends, स्वागत है आपका अपने चैनल Indian Kanoon in Hindi में। तो आज हम ये जानेंगे कि वकील को कब गिरफ्तार नहीं किया जा सकता, या फिर वकीलों के अधिकार क्या हैं, या गिरफ्तारी से वकील को कब छूट दी गई है। इन सब बातों के बारे में आज हम बात करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आती है तो आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप कर लीजिए, ताकि आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो आज हम ये जानेंगे कि वकील को कब गिरफ्तार नहीं किया जा सकता, या फिर वकीलों के अधिकार क्या हैं, या वकील को गिरफ्तारी से कब छूट दी गई है। Advocate एक्ट 1961 में एडवोकेट्स को कई महत्वपूर्ण अधिकार प्राप्त हैं, लेकिन उसमें से दो महत्वपूर्ण अधिकारों के बारे में आज हम बात करेंगे, जिसमें सबसे पहला महत्वपूर्ण अधिकार ये है कि एडवोकेट्स को अपनी बात रखने का अधिकार है। वो अपनी बात किसी भी न्यायाधीश, चाहे वो हाई कोर्ट का हो, सुप्रीम कोर्ट का हो या फिर डिस्ट्रिक्ट जज हो, उनके सामने Advocate अपनी बात रख सकता है और एक न्यायाधीश भी उनकी बातों को गंभीरतापूर्वक लेगा। न्यायाधीश को वकील की बातों पर हंसना नहीं होगा और ना ही उनकी बातों को हल्के में लेना होगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई न्यायाधीश किसी वकील की बातों पर हंसता है या फिर वो न्यायाधीश Advocate को गाली गलौज करता है या उसके साथ अभद्रतापूर्वक व्यवहार करता है, तो वो न्यायाधीश भी न्यायालय अवमानना अधिनियम की धारा 16 के अंतर्गत वो न्यायाधीश दंडनीय है। जैसे अन्य व्यक्ति इस धारा के अंतर्गत दंडनीय होते हैं। अब हम ये जानेंगे कि दूसरा महत्वपूर्ण अधिकार क्या है। दूसरा महत्वपूर्ण अधिकार ये है गिरफ्तारी से छूट। सिविल प्रक्रिया संहिता 1908 की धारा 135 सिविल आदेशकों को गिरफ्तारी से छूट होती है। जब कोई भी न्यायाधीश, मजिस्ट्रेट या फिर न्यायाधीश या अन्य न्यायिक अधिकारी अगर कोर्ट में जा रहे हों या फिर कोर्ट परिसर से वापस लौट रहे हों, तो ऐसी कंडीशन में उन्हें गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। अधिवक्ता कोर्ट का एक अभिन्न अंग होता है, इसके बिना न्याय नहीं लिया जा सकता। इसीलिए कोर्ट जाते समय या फिर कोर्ट से लौटते समय अधिवक्ता को सिविल आदेशकों के अधीन गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। यदि किसी Advocate को कोर्ट आते समय अगर सिविल आदेशकों के अधीन गिरफ्तारी की गई या फिर उसे रोका गया, तो ये न्यायालय की अवमानना मानी जाएगी। तो I hope दोस्तों आप ये समझ गए होंगे कि वकील को कब गिरफ्तार नहीं किया जा सकता या फिर वकीलों के अधिकार क्या हैं। तो ऐसे ही लॉ से रिलेटेड जानकारियाँ पाने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।